हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका English competitive exam with SSP में। <clears throat> लास्ट क्लास में हमने MULKRAJ ANAND के ऊपर life, causes, work and honours किया था। आज के इस वीडियो में, जो कि इसका सेकंड पार्ट है, हम करने जा रहे हैं इसके WORK AT GLANCE। तो इस, इन्होंने बहुत सारे अपने कुछ पोइट्री लिखे हैं, बहुत सारे वर्क लिखे हैं, स्टोरीज लिखे हैं, लेकिन हमने बहुत इंपॉर्टेंट जो इनके पार्ट्स हैं वो इसमें से चूज़ किया है। होप्स हो कि आपको ये बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा और आप इसको ध्यान से देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, इनका फर्स्ट जो है अनटचेबल है, जो कि इनका फर्स्ट पोएम है। मीन्स कि इन्होंने अपने लाइफ में ये जो पोएम लिखा वो फर्स्ट पोएम था और ये एक इंसिडेंट पे बेस्ड था। यानी कि आपको जैसे मैंने पहले बता रखा है कि ये इनके वर्क में, इनके घर में एक ट्रेजिडी हुई थी, जहाँ पे इनकी आंटी जो हैं एक मुस्लिम महिला के साथ खाना खा लेती हैं, तो उनके घर वाले उनको घर से निकाल देते हैं, समाज से निकाल देते हैं, जिसकी वजह से वो सुसाइड कर लेती हैं। तो ये उनसे बर्दाश्त नहीं होता है, वो सोचते हैं कि इस बारे में मुझे अब कुछ ना कुछ लिखना चाहिए। That's why he start to write this poem. And second है the two leaves and birds 1937, seven summers in, seven summers 1951, the private life of Indian prince 1953। तो ये एक तरह से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है ताकि आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The untouchable, as I told you that it is the incident that a real incident based on in his home. उनके घर में ही ये चीज़ें बेस हुई है, उनके फैमिली में ही ये चीज़ हुई है, तो वो बहुत ज़्यादा इससे इंस्पायर थे, उन्होंने सोचा था मुझे लिखना चाहिए, इसलिए उन्होंने एक पोएम लिखी इसके regarding. And this poem indicate that the story of a real brother and sister. इस, इस पोएम में रियल ब्रदर और, और सिस्टर की स्टोरी है, जहां पर ब्रदर और सिस्टर दोनों अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग वे में डिस्क्रिमिनेटेड किए जाते हैं, यानी कि उनसे भेदभाव किया जाता है। किस तरह का भेदभाव किया जाता है कि इनकी सिस्टर पानी, कुएं से पानी लाने जाती है, उसको पानी लेने नहीं दिया जाता है, उससे कुछ गलत सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने के लिए फोर्स किया जाता है। तो ये कितनी गलत चीज़ है। तो इसको इन्होंने इसके माध्यम से लिखा है। और जब इस बात की शिकायत अपने फादर से कहते हैं, इसमें एक सेकंड इंसिडेंट ये है कि जो इनके ब्रदर हैं, ब्रदर कहीं जा रहे होते हैं, सडनली वो किसी अपर कास्ट के लोग आदमी से टकरा जाते हैं। तो टकराने से वो इस तरह से रिएक्ट करता है कि उसने पता नहीं किससे टकरा गया यार, मतलब कहाँ वो उसकी लाइफ खराब हो गई कि उसने एक लोअर कास्ट के पर्सन को छू लिया। तो ये दोनों इंसिडेंट दोनों भाई बहन अपने फादर को बताते हैं, तो इनके फादर इन्हें ही डांटते हैं कि तुम्हें क्या जरूरत थी उनसे टकराने की। तो आप सोच सकते हैं कि जो ये टाइम है, टाइम पीरियड 1935 का, किस तरह का टाइम पीरियड रहा होगा कि इतनी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है अपने ही घर में। एक तो जो राइटर है उनके ही घर में इतनी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन, और जो इन्होंने बनाया है उस पोएम के रिगार्डिंग उनके ही फादर ये चीज़ें बोल रहे हैं कि इतनी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है। तो इसको इन्होंने अपने पोएम के माध्यम से बताने की कोशिश की है। नेक्स्ट आते हैं two leaves and a bird.
Two leaves and a bird जो स्टोरी है वो इस टाइप की स्टोरी है कि it is indicate the Assam plantation. जो असम के जो प्लांटेशन थे, वहाँ के जो वर्कर थे, उनको बताया जाता है कि वो कैसे एक्सप्लॉइट हो रहे थे। एक्सप्लॉइट कौन कर रहा था उन्हें? ब्रिटिश ऑफिसर। ब्रिटिश ऑफिसर के जरिए वो एक्सप्लॉइट हो रहे थे कि एक इसमें फैमिली दिखाई गई है जहाँ पे फैमिली में हस्बैंड वाइफ और उसकी एक डॉटर होती है, उनकी डॉटर पे उस ब्रिटिश ऑफिशियल की गलत नज़र होती है। तो इस चीज़ को वो कैसे निपटते हैं, किस तरह से अपने वे में वो उसको एक लेसन टीच करवाते हैं, तो यही इसमें बताया गया है कि इतने बड़े ऑफिसर के सामने उन्होंने हार नहीं मानी है, बल्कि उसका सामना किया है और अपनी बेटी, अपनी डॉटर को उस इंसान से बचाया है। तो बेसिकली यही स्टोरी है, अच्छी स्टोरी है, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। नेक्स्ट है सेवन समर्स। देखिए सेवन समर्स जो है, जब आनंद ने लिखना शुरू किया था तो शुरुआती सात सालों में उन पे क्या बीती थी, किस तरह से उन्होंने लिखा था, क्या-क्या चीज़ें देखी थी, किस तरह से उन्होंने फेस किया था, पब्लिशिंग कब हुई थी, क्रिटिक कितने थे, वो सभी चीज़ें इन्होंने इसमें मेंशन की है। आप इस पोएम को पढ़ेंगे तो थोड़ा सा आपको अपने जो स्ट्रगल्स है जो आपने कभी ना कभी लाइफ में की होगी उसकी भी याद आएगी कि हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं या फिर कैसे कैसे धीरे धीरे करके ऊपर पहुँचते हैं। तो ये चीज़ें इन्होंने बताने की कोशिश की है। काफ़ी हार्ट टचिंग स्टोरी है। You have to read this story once in your life. Journey of a writer's life on first seven years of writing, ठीक है। तो as I told you that it is the journey of the first seven years of his writing. Okay, next है the private life of an Indian prince. देखिए ये जो लास्ट वाली स्टोरी है ये 1953 में लिखी गई थी और आपको अच्छी तरह से पता है कि ये टाइम जो है वो उस समय का टाइम है जब recently, uh, India has got independence. तो उस समय प्रॉब्लम ये थी कि there were 462 princely states in India. आपको जान के हैरानी होगी, चार सौ बासठ स्टेट, अराउंड चार सौ बासठ प्रिंसली स्टेट्स थे इंडिया में। प्रिंसली स्टेट मीन जहाँ पे राजाओं का शासन था, and they did not want to involve in Indian, Indian continent और, uh, इंडियन गवर्नमेंट में वो इन्वॉल्व नहीं होना चाहते थे, मर्ज नहीं होना चाहते थे। So this poem also shows the declination of the princely states. As I told you that that time was the declination of the princely states. Princely states धीरे धीरे डिक्लाइन हो रहा था और उनको उनमें मर्ज होना था। और ये डिपार्टमेंट किसको दिया गया था? India's first home minister who was, कौन थे इंडिया के फर्स्ट होम मिनिस्टर? आप मुझे कमेंट में लिख के बताएंगे। With the birth of a free India, Maharaja Ashok Kumar. तो वहां के जो एक महाराजा थे, अशोक कुमार नाम था उनका, वो नहीं चाहते थे उससे मर्ज होना। देखिए 462 स्टेट्स की जिम्मेदारी दी गई थी, अ, जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, और उस, उनका नाम आप मुझे बताएंगे, होप सो कि आपको पता भी होगा कौन थे। तो उनको जिम्मेदारी दी गई थी, लेकिन जो लास्ट के जो तीन स्टेट्स थे उन्होंने बहुत ज़्यादा दिक्कत की थी मर्ज होने में। अब वो थे जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर। तो जूनागढ़ और हैदराबाद तो किसी तरह से मर्ज हो गया, मगर कश्मीर कब मर्ज हुआ? मोदी जी के आने पे। चलिए टॉपिक पे आते हैं। Maharaja Ashok Kumar want wants complete independence for small hill state. वो चाहते थे कि उनके स्मॉल हिल स्टेट जो है, जो पहाड़ियों पे जो उनका राज्य बना हुआ है, वहाँ उनको आज़ादी मिले, बल्कि वो ये नहीं चाहते थे कि इंडियन यूनियन में मर्ज हो जाए या उसको ज्वाइन कर लें। तो बेसिकली ये एक उनकी नज़र में या उस टाइम एक तरह के लिए, एक तरह से उनके लिए स्ट्रगल होगा कि यार मैं नहीं चाहता हूँ लेकिन पूरा हिंदुस्तान मुझे फोर्स कर रहा है कि इसमें मर्ज हो जाए। तो इसमें यही था, होप सो कि आपको समझ में आया होगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। अनटचेबल, अनटचेबल एक स्टोरी है जहाँ पे रियल ब्रदर एंड सिस्टर की स्टोरी है। They both face the discrimination in their life in different different ways and different different situation, where, uh, uh, sister face the problem that, uh, uh, one day she goes to take the water from the well, but, uh, she supposed to demand to, uh, sexually assault, can be say. And, uh, another incident of his brother when he <clears throat> stuck off a stranger that was, uh, belong to a, um, upper caste society. और जब वो बातें बोलते हैं अपने फादर से कि भाई मुझे ऐसी ऐसी चीज़ें हुई हैं, ऐसा ऐसा हमने फील किया है, हमारे साथ भेदभाव किया गया, तो उनके फादर उन्हें उल्टा डांट देते हैं। Next two leaves and a bird, ये भी एक तरह से एक कि किस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट हमें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और हमारे जो फैमिली मेम्बर हैं उनको एक तरह से अपने प्रॉपर्टी समझते हैं। तो इस तरह इससे किस तरह से एक फादर अपने डॉटर के लिए लड़ता है, वो एक स्टोरी है इसकी। नेक्स्ट है seven summers. Seven summers shows the time duration and time journey of the poet as when he started his career and now where he is after seven years. ये इसके बारे में बताते हैं कि जब उसने अपनी करियर शुरू किया था तो सात साल बाद अब वो कहाँ है, कैसे शुरू किया था। नेक्स्ट है private life of Indian prince. Indian prince इसमें याद करता है, इंडियन प्रिंस का नाम क्या है, महाराजा अशोक कुमार। वो याद करते हैं कि भाई मुझे पहले कितना ज़्यादा आराम था, अब मुझे इसके लिए स्ट्रगल करना पड़ेगा, मुझे आज़ादी अपने स्टेट के लिए चाहिए ना कि इंडिया के लिए चाहिए, लेकिन अब उनको इंडिया में मर्ज होना है। तो बेसिकली इसके लिए यही स्टोरी है। बाकी कुछ डिटेल में अगर आपको देखना है तो पीडीएफ में मैंने डिस्क्रिप्शन में इसके पीडीएफ का लिंक डाल दिया है, आप उसको देख लीजिएगा। तो ये तो आपका पार्ट टू था जो कि work at glance था MULKRAJ ANAND का। होप्स हो कि आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। दोनों पार्ट्स आपने बहुत बहुत अच्छी तरह समझे होंगे। दोनों ही पार्ट्स में मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। आपको पता ही होगा कि ये जो हमारे MULKRAJ ANAND हैं, इन्हें इंडिया CHARLES DICKENS कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में समझा दिया था। और दोनों ही वीडियो में मैंने डिस्क्रिप्शन में CHARLES DICKENS का लिंक डाल दिया है, आप उसको देख लीजिएगा, फिर कंपेयर कीजिएगा कि क्या प्रॉब्लम यानी कि क्या सिमिलैरिटीज है दोनों में, कि इन्हें क्यों कहा जाता है। सो होप सो कि आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, जो कि यूपी PGT का ही नेक्स्ट टॉपिक है। तब तक आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए और दिन में एक ना एक काम पॉजिटिव जरूर कीजिए जिससे दो, जिससे दूसरों का फायदा हो सके और वो पॉजिटिव वर्क ही हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.